वन इंग्रेडिएंट से आप अपने hairfall की जो समस्या है उससे छुटकारा पा सकते हैं। आपको वीक में ये ingredients एक बार ही लगानी है एंड आपको एक महीने के अंदर ही अमेजिंग रिजल्ट दिखने में मिलेगी। तो चलिए ज़्यादा बातें ना करती हुई वीडियो स्टार्ट करती हूँ। हाय, मैं हूँ Lopamudra, welcome back to my YouTube channel. I hope आप सब बहुत अच्छे हैं। देखिए, बहुत सारी चीज़ हम बालों के लिए यूज़ नहीं कर सकते क्योंकि टाइम नहीं होते हमारे पास, मगर एक ingredients से अगर आप अपने बालों को स्ट्रॉन्ग बना सकते हैं, hairfall की समस्या दूर कर सकते हैं, तो क्यों हम वो ingredients ट्राई ना करें। तो चलिए देख लेते हैं कौन सी ingredients की मैं बात कर रही हूँ।
मैं बात कर रही हूँ ऑनियन के, जिसमें अधिकतर मात्रा के सल्फ़र होते हैं एंड सल्फ़र हेयर रीग्रोथ के लिए बहुत ही हेल्पफुल ingredients है। ऑनियन जूस में बहुत ज़्यादा मात्रा एंटीऑक्सीडेंट होते हैं जो प्री मैच्योर ग्रे हेयर के लिए भी बहुत असरदार काम करते हैं। Onion helps to nourish your hair and prevent hair fall. मैंने यहाँ पे मेरे बालों के हिसाब से चार बेबी ऑनियन ले लिया है एंड इसे अच्छे से पील करके इसे धो के मैं मिक्सी पे ग्राइंड कर लूँगी एंड इसकी जो जूस है उसे मैं निकाल लूँगी। इसी जूस को आपको वीक में एक बार लगानी है। लगाने के दो घंटे बाद आपको शैम्पू से अपने हेयर को वॉश कर लेनी है। आपको इसलिए वीक में एक बार लगानी है क्योंकि ये जो है बहुत ही ठंडा कर देता है बॉडी को। तो रेगुलरली अगर आप ऑनियन जूस को अपने स्कैल्प पे डालते हो तो आपको सर्दी या ज़ुकाम हो सकती है। तो इसीलिए ये सबसे बेहतरीन उपाय है, आप वीक में इसे एक बार ही यूज़ करिए।
जूस करिए।
निकाल लेने के बाद इस तरह से मैं मेरे हेयर को अच्छे से ब्रश कर लूँगी एंड कॉटन की हेल्प से इसे अच्छे से मेरे स्कैल्प के ऊपर, इसे आपको स्कैल्प पे ही लगानी है क्योंकि ये आपके हेयर ग्रोथ जो है उसे बढ़ाता है, because इसमें बहुत मात्रा में सल्फ़र होते हैं, एंटीऑक्सीडेंट होते हैं जो कि आपके बालों के ग्रे होने का इशू भी दूर करते हैं।
नॉर्मली बाज़ार से आप बड़े वाले ऑनियन भी यूज़ कर सकते हैं, सिर्फ आपको जूस ही लगानी है अपनी स्कैल्प पे। आप इसे ज़रूर ट्राई करिए, बाल छोटा हो या बड़ा हो, मेल हो या फीमेल हो, हर कोई इस ये सिंपल से रेमेडीज़ को घर पे आसानी से कर सकते हैं। बहुत सारा टाइम भी नहीं लगता है। तो I think आज का ये वीडियो हेल्पफुल है आपके लिए। अगर हेल्पफुल लगता है तो अपना फ्रेंड्स एंड फैमिली सबके साथ से शेयर करिए। फिर मिलती हूँ दूसरी वीडियो पे, तब तक के लिए नमस्ते। Thank you for watching this video.